चीन की सेंसरशिप नियंत्रण से बाहर, यह सेंसरिंग भी है इसका अपना ओलंपिक शुभंकर। बिना सेंसर किए चीन में आपका स्वागत है। मैं Chris Chappell हूं। यह एपिसोड सुरक्षाक द्वारा प्रायोजित है। जब भी आप ऑनलाइन जाते हैं, विशेष रूप से विवादास्पद विषयों को देखने के लिए आपको अपनी पहचान की रक्षा के लिए सुरक्षाक जैसे वी पी एन का उपयोग करना चाहिए। ओलंपिक लगभग खत्म हो चुका है। मुझे पता है, मैं भी दुखी हूं। और ऐसा ही चीनी कम्युनिस्ट पार्टी है। जल्द ही वे उन सभी बुरे कामों को छिपाने में सक्षम नहीं होंगे जो वे कृत्रिम बर्फ की सुंदरता के साथ कर रहे हैं। कृत्रिम बर्फ की बात करें तो बीजिंग ओलंपिक और उसकी नकली बर्फ, लेकिन असली नरसंहार का जश्न मनाते हुए अपनी टी शर्ट लेना न भूलें। कोविड के दौरान बीजिंग ओलंपिक थोड़ा कमजोर रहा है। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के लिए दुनिया को प्रभावित करना कठिन होता है जब लोग खेलों का वर्णन करने के लिए डायस्टोपियन शब्द का उपयोग करते रहते हैं। मेरा मतलब है कि इसके बारे में क्या एक डायस्टोपियन हिलस्केप जैसा दिखता है, सब कुछ छोड़कर। और जब चीनी शासन ओलंपिक में सभी लोगों के लिए भोजन बनाने के लिए रोबोट बनाने की समस्या पर जाता है, लोग उस डायस्टोपियन को भी कहते हैं। और इससे भी बदतर, वे शिकायत करते हैं कि रोबोट के भोजन का स्वाद अच्छा नहीं होता है। मेरा पसंदीदा चीनी राज्य संचालित मीडिया ग्लोबल टाइम्स इसे खड़े नहीं होने दे सकता, इसलिए उन्होंने एक संपूर्ण प्रचार लेख लिखा कि ओलंपिक में भोजन कितना बढ़िया है। हालांकि कोई ग्लोबल टाइम्स को बताना चाहेगा कि अगर कोई एथलीट कहता है कि उसने दो सौ पकौड़ी खा ली है क्योंकि यह केवल एक चीज है जो हमेशा अच्छी होती है, यह समग्र भोजन की गुणवत्ता के बारे में तारीफ नहीं है। किसी भी मामले में ऐसा लगता है कि उन पश्चिमी पत्रकारों को भोजन के बारे में शिकायत करने के लिए वापस बैठने, आराम करने और एक और संगरोध की आवश्यकता है। आप इसे कैसे देख सकते हैं और ओलंपिक डायस्टोपियन कह सकते हैं, लेकिन सॉफ्ट पावर की इस कमी में एक उज्जवल स्थान बना हुआ है। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने अपने ओलंपिक शुभंकर के साथ स्वर्ण पदक जीता है। नहीं, मैं चीनी अमेरिकी स्कीयर Elieen Gu के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, जिन्होंने चीन के लिए स्वर्ण पदक जीता था। पहले तो ऐसा लग रहा था कि गु अपने एथलेटिक कौशल, अपने स्वर्ण पदक और उबले हुए बंस और गोबल पकौड़ी खाने की क्षमता के साथ ओलंपिक का प्रिय बनने जा रहा था, लेकिन फिर उसे सेंसर कर दिया गया। ऐसा तब हुआ जब गु ने दावा किया कि कोई भी चीन के इंटरनेट सेंसरशिप को प्राप्त करने के लिए वी पी एन डाउनलोड कर सकता है, जो सच नहीं है।
वी पी एन चीनी ऐप स्टोर पर उपलब्ध नहीं है और लोगों को उनका उपयोग करने के लिए गिरफ्तार किया गया है। तो इसने चीनी इंटरनेट पर वर्ग विशेषाधिकार के बारे में एक चर्चा छेड़ दी जो चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को पसंद नहीं है। इसलिए उन्होंने गू की इंस्टाग्राम टिप्पणी की छवियों को सेंसर कर दिया, साथ ही साथ इस मुद्दे पर चर्चा भी की। हाँ, चीनी शासन ने चीनी सेंसरशिप की गू की रक्षा को सेंसर कर दिया। चीनी शासन को सॉफ्ट पावर की जीत की जरूरत है और उन्होंने एक पाया। बड़े शराबी तरीके से Bing Dwen Dwen दर्ज करें, बीजिंग ओलंपिक का आधिकारिक शुभंकर अपने ही दीवाने के साथ। Bing Dwen Dwen भविष्य स्लैश बाहरी अंतरिक्ष से एक विशाल panda है जो बर्फ से घिरा हुआ अंतरिक्ष सूट पहने हुए है। इसके बारे में बहुत कठिन मत सोचो। बिंग का अर्थ है बर्फ और dwen dwen एक गोल मटोल गोल बच्चे के लिए एक उपनाम है, इसलिए आप कह सकते हैं कि उसका नाम आइस डम्पलिंग की तरह है। नहीं एली, यह एक रूपक पकौड़ी है, चबाओ मत। अब यह समझ में आता है कि चीन एक विशाल panda को ओलंपिक शुभंकर के रूप में इस्तेमाल करेगा। panda भले ही बड़े, मोटे और गूंगे हों, किसी को ये आलसी फसबॉल कैसे प्यारे लगते हैं, यह मेरे से परे है। जरूर, जब एक विशाल panda राष्ट्रीय चिड़ियाघर में पेड़ पर सो जाता है तो यह मनमोहक होता है। जब मैं इसे करता हूँ, यह अत्याचार है। लेकिन ज्यादातर लोग गलत सोचते हैं कि panda प्यार करने योग्य होते हैं। इसलिए चीनी कम्युनिस्ट पार्टी बहुत सारे panda प्रचार के लिए अपनी कथित क्यूटनेस को हथियार बनाने में सक्षम है। वे सचमुच दुनिया के सभी विशाल panda के मालिक हैं। चीनी शासन अन्य देशों को पंडों को किराए पर देता है, जिन्हें दस साल के अनुबंध के साथ चीन को प्रति वर्ष वन मिलियन डॉलर का भुगतान करना पड़ता है। साथ ही अगर panda के शावक हैं तो अतिरिक्त भुगतान करें। बेशक देश केवल इसलिए भुगतान करते हैं क्योंकि panda चिड़ियाघरों के लिए बड़े धन निर्माता है, दोनों यात्राओं और व्यापार में, जिसका अर्थ है कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी पंडों को उन देशों से दूर ले जाने की धमकी भी दे सकती है जो उन्हें गुस्सा दिलाते हैं, जैसे दलाई लामा से मिलना। तो हमने ओलंपिक को एक सत्तावादी शासन को क्यों दिया जो इस तरह से फिर से काम करता है? ओ ठीक है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति को चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने पूरी तरह से खरीद लिया है। वैसे भी ओलंपिक शुभंकर Bing Dwen Dwen panda प्रचार एजेंटों की लंबी लाइन में सिर्फ एक और था, जब तक वह अपना मुंह बंद नहीं रख सकता। ब्रेक के बाद और अधिक वापसी पर स्वागत है। Bing Dwen Dwen अब सभी गुस्से में हो सकते हैं, लेकिन जब ये पहली बार ट्वेंटी नाइनटीन में वापस आया तो लोगों ने सोचा कि ये बदसूरत है, जैसे इस दुनिया से बदसूरत एक फ्लैश फ्रोजन panda और तिल की गेंद जिसमें इसकी फिलिंग लीक हो रही है। जरूर, यहाँ पर बर्फ गुलगुला इस तरह की दिखती है जैसे कि यह आपको एक संगरोधी बना रही हो।
लेकिन यह ज्यादा बुरा हो सकता है। यह पैरालंपिक खेलों का शुभंकर shuey rhon rhon है, एक मानवरूपी चीनी लालटेन जैसा दिखता है जो आपके बुरे सपने में एक चीनी रेस्तरां के आसपास आपका पीछा करता है। और दुर्स्वप्न की बात करते हुए आइए इस बारे में बात भी न करें कि ट्वेंटी ट्वेल्व में अंग्रेजों ने अपने ओलंपिक और पैरालंपिक शुभंकरों के साथ क्या किया था। यह वास्तव में भयानक है। तो आप देख सकते हैं कि क्यों Beijing Olympic Bing Dwen Dwen को इसकी पूरी कीमत के लिए दूध पिला रहा है। यहाँ Bing Dwen Dwen व्यापक हिमपात कर रहा है, यहाँ यह एक डांस ऑफ कर रहा है, यहाँ यह श्रमिकों के मुआवजे के लिए भविष्य के दावे का दस्तावेजीकरण कर रहा है। लेकिन कुछ सवाल है कि क्या Bing Dwen Dwen का क्रेज जैविक था या निर्मित। Bing Dwen Dwen के पास चीनी सरकारी खातों की एक सेना है जो उसके वायरल उदय को बढ़ावा दे रही है। Bing Dwen Dwen के बारे में तीस हज़ार ट्वीट भेजने वाले लगभग बीस प्रतिशत खाते पिछले महीने बनाए गए थे, अन्य पंद्रह प्रतिशत पिछले साल शुरू किए गए थे। लेकिन भले ही यह एक नकली सनक के रूप में शुरू हुआ हो, लेकिन अब यह बहुत वास्तविक है। जैसे ही लोग सभी उपलब्ध Bing Dwen Dwen मर्च को छीनने का प्रयास करते हैं, पुलिस चीनी व्यापारियों को ओलंपिक शुभंकर Bing Dwen Dwen की दुर्लभ गुड़िया को खुदरा मूल्य से दस गुना तक पुनर्विक्रय करके नकद करने के लिए दंडित कर रही है। एक स्टोर ने हीरे से जड़ित Bing Dwen Dwen डॉल भी बनाई। चीन ने ओलंपिक सॉफ्ट पावर गोल्ड जीता, सचमुच, क्योंकि उन पर Bing Dwen Dwen के साथ सोने की सलाखें हैं। और आप Bing Dwen Dwen N F T भी खरीद सकते हैं। यहाँ Bing Dwen Dwen figure skating का एन एफ टी है और स्नोबोर्डिंग और बायथलॉन कर रहे हैं। हाँ, यह थोड़ा बहुत वास्तविक है। तो सब कुछ बढ़िया चल रहा था जब तक Bing Dwen Dwen ने अपना मुंह खोला और बोला। राज्य द्वारा संचालित सी सी टी वी की एक क्लिप में Bing Dwen Dwen बिल्कुल वैसा नहीं लग रहा था जैसा लोगों ने सोचा था। नमस्कार, तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई। यह मूल रूप से एक पुराने चीनी चाचा की तरह लग रहा था जिसमें जंग बेल्ट उच्चारण था। कल्पना कीजिए कि अगर मिकी माउस बेवर्ली हिलबिली से जेड क्लैम्पेट की तरह बात करता। चीनी लोगों को यह पसंद नहीं आया और जैसे जैसे अधिक से अधिक लोगों ने शिकायत की कि Bing Dwen Dwen की बात सुनने से उनका भ्रम कैसे टूट गया, चीनी अधिकारियों ने कदम बढ़ाया और वह किया जो वे सबसे अच्छा करते हैं, सब कुछ सेंसर। कुछ घंटों बाद चीन के सेंसर हरकत में आ गए और ट्विटर जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वीबो से हैशटैग dwen dwen spoke को हटा दिया। उन्होंने चीन के इंटरनेट से साक्षात्कार के सभी क्लिप भी खींचे और चीनी राज्य द्वारा संचालित मीडिया ने दावा किया कि Bing Dwen Dwen जिसका साक्षात्कार लिया गया था, चीनी राज्य द्वारा संचालित मीडिया एक धोखेबाज था। चीनी राज्य संचालित मीडिया ने भी पुष्टि की कि बिंग dwen dwen लिंग तटस्थ थे, बोल नहीं सकते थे और केवल बदबूदार शोर कर सकते थे। मैं कहता हूं, बिंग dwen dwen को बड़बड़ाने वाली आवाजें क्यों करने दें, क्यों न सिर्फ इसका मुंह छीन लिया जाए। तब कोई यह उम्मीद नहीं करेगा कि वह बोलेगा। वह क्या है शेली? कोई बात नहीं, मैं इसे वापस लेता हूं। बिना मुंह के बिंग dwen dwen और भी भयावह है। लेकिन आइए एक मिनट के लिए रुके और सोचें कि यह कहानी कितनी हास्यास्पद है। चीनी राज्य द्वारा संचालित मीडिया ने बिंग dwen dwen को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया। फिर उन्होंने इसके साथ एक साक्षात्कार किया जिससे इसकी छवि खराब हुई। तो फिर चीनी अधिकारियों ने कदम रखा और अपनी गलतियों को छिपाने के लिए अपने स्वयं के ओलंपिक शुभंकर को सेंसर कर दिया। बिल्कुल सामान्य व्यवहार। लेकिन अब जब बिंग dwen dwen बोल नहीं सकते हैं, चीनी शासन इससे करोड़ों डॉलर कमाना शुरू कर सकता है और इसका उपयोग हृदयस्पर्शी प्रचार के लिए करते हैं। इस कहानी की तरह कि कैसे बायथलॉन सेंटर में एक ओलंपिक स्वयंसेवक विदेशी पत्रकारों को उपहार के रूप में बिंग dwen dwen को चेहरे के मुखौटे पर चित्रित कर रहा है। यह मीठा लगता है। आइए एक नजर डालते हैं मास्क पर। हाँ, चीन में एक विदेशी पत्रकार के रूप में मैं भी एक मुखौटा का स्वागत करूंगा जिसमें एक अंतरिक्ष panda मुझ पर बंदूक की ओर इशारा कर रहा है। धन्यवाद। मैं इस स्मारिका को संजोए रखूंगा जो कि डायस्टोपियन ओलंपिक में नहीं है। लेकिन जैसा कि चीनी communist party Bing Dwen Dwen train की सवारी करती रहती है, उनके लिए एक वास्तविक खतरा है। क्या होगा अगर Bing Dwen Dwen communist party की तुलना में अधिक लोकप्रिय की तरह बहुत लोकप्रिय हो जाए? खैर, कौन जानता है कि आगे क्या हो सकता है। जैसा कि यह बहुत ही प्रतिष्ठित ट्विटर अकाउंट बताता है, बिंग dwen dwen चीनी नेता Xi Jinping के लिए इसे बाहर कर सकते थे। मैं एक के लिए हमारे नए बर्फ गुलगुला अधिपति का स्वागत करता हूं। मेरा मतलब है, बिंग dwen dwen का चेहरा ऊपर के आसमान पर लिखा गया है। स्वर्ग के जनादेश की पुष्टि की और इस एपिसोड को सुरफशाख ने प्रायोजित किया है, क्योंकि अगर आप अपनी सरकार द्वारा लगातार निगरानी या सेंसर किए बिना इंटरनेट का उपयोग करना चाहते हैं तो आपको अपनी इंटरनेट गतिविधि को वी पी एन जैसे सुरफशार्क के साथ छिपाना चाहिए। यह ऐप स्टोर में उपलब्ध है। जब आप चीन में हो तब नहीं। सुरफशार्क के I P और डी एन एस रिसाव संरक्षण के साथ सरकार यह नहीं बता सकती है कि आप वास्तव में कहां से जुड़ रहे हैं, और आपका इंटरनेट सेवा प्रदाता भी नहीं कर सकता है। सुरफशार्क आपके द्वारा ऑनलाइन किए जाने वाले कार्यों का लॉग न रखकर भी आपकी सुरक्षा करता है, चाहे वह आपके मोबाइल फोन, टैबलेट या कंप्यूटर पर हो। और वैसे आप एक खाते से जितने चाहें उतने डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं, तो सुरफशार्क ट्राई करें। उनके पास एक विशेष डील है जिसमें दो साल की योजना पर तिरासी परसेंट छूट और तीन अतिरिक्त महीने मुफ्त शामिल हैं। सुरफशार्क संवेदी पर जाएं और बिना सेंसर किए कोड का उपयोग करें। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। एक बार फिर मैं Chris Chappell हूं। चीन को बिना सेंसर किए देखने के लिए धन्यवाद।